भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है। भाइयों बहनों, मानदेय की खुशखबरी में आप सबका स्वागत है। आज बहुत ही बढ़िया सी जानकारी आपके लिए शाम के इस वीडियो में लेकर के आए हैं। आप सबको यह वीडियो पूरा जरूर देखना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन कौन सी बहनें हैं, कौन कौन से जिलों से आती हैं और उनका कितना कितना मानदेय आया है जिसका उन्होंने मैसेज हम तक भेजा है। तो सबसे पहले उस पर बात करते हैं और फिर आपसे भी एक सवाल करते हैं। आइए पहले हम बातों की तरफ बढ़ते हैं। तो यहां पर संगीता बहन आती हैं सीतापुर जिले से और उन्होंने अपने वहां से मैसेज मुझको भेजा है। इसमें उन्होंने कहा है कि सात हजार रुपया आप देख सकते हो उनके अकाउंट में ये लगे हुए हैं और ये मानदेय स्वरूप पैसा है, ये कोई अतिरिक्त मानदेय या पीएलआई टाइप का उसमें शो नहीं कर रहा है। तो मानदेय के सात हजार रुपया उत्तर प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों लगा है और आपकी तसल्ली के लिए आपको दिखा भी सकते हैं, UP state integrated child development scheme की तरफ से यह पैसा लगा है। आप चाहो तो पीएफएमएस के जरिए चेक कर सकते हो, पीएफएमएस नहीं सॉरी, वो आपका उमंग ऐप पर जो पीएफएमएस मॉड्यूल है उसके जरिए। तो उमंग ऐप पर पीएफएमएस मॉड्यूल में जाकर के आप अपना चेक कर पाओ। अगर आप चेक कर लो तो ठीक है, अगर नहीं कर पा रहे हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं, परेशानी वाली बात नहीं है। जब पैसा ये वाला सबका सक्सेस हो जाएगा तो अपने बैंक जाकर के आप जो है उसको देख सकती हैं। खैर आगे बता दें, देखो यहां पर ये बहन है, इनका पैसा यहां पर साफ शब्दों में सब लिखा हुआ है और इनका सात हजार हो गया। अगली बहन आती है, इन्होंने खैर अभी यहां पर हमको जो है अपना नाम वाम तो बताया नहीं है, लेकिन इनका भी पैसा सात हजार रुपया आप यहां पे देख सकते हो, राशि इनके भी खाते में लगी हुई है और इनका आगे का मैसेज अभी आपको दिखाएंगे। देखो UP state integrated child development की तरफ से है और बाकी अतिरिक्त मानदेय या पीएलआई जैसा कुछ भी नहीं है। तो ये सात हजार रुपया काफी बहनों का अंडर प्रोसेसिंग में देखने को मिल रहा है। और यहां पर आपको बता दें ये बहन कौन है, पहले उस पर चर्चा कर लेती हैं। तो उमा देवी बहन है, आप यहां पे देख सकते हो नाम भी लिखा हुआ है और मिनी आंगनबाड़ी है ये बिस्वा सीतापुर से। तो अब ये नहीं कहा जा सकता केवल आंगनबाड़ी का सात हजार आ रहा है, तो ये मिनी आंगनबाड़ी वर्कर हैं और इनका भी सात हजार देखने को मिला है और पिछली एक आंगनबाड़ी बहन थी उनका भी सात हजार देखने को मिला था। खैर आगे चलते हैं, यहां पर शहनाज बेगम बहन है, संभल जिले से आती हैं और यहां पर उनके अकाउंट में आप देख सकते हो पांच सौ रुपया जो है वो इक्कीस तारीख को भी आया था, यानी आप कह सकते हो कि कल आया था। और आज जो है उनके अकाउंट में पैंतालीस सौ तिरसठ रुपया भी आया है, जो कि बाईस तारीख यानी आज के दिन आया है। तो पांच सौ और जो है कल और आज जो इनका पैंतालीस सौ तिरसठ रुपया टोटल इतना इतना जो है इनका दो बार आ चुका है कल और आज में। तो शहनाज बेगम बहन जो है उन्होंने भी एक ये मैसेज भेजा है जो संभल जिले से आती हैं। और आपको बता दें एक ये बहन है यहां पर जो है माहेनाथ सिद्धार्थ उत्तर प्रदेश से ऐसे कुछ लिखा गया है और अकाउंट में पैंतालीस सौ रुपया आया है ऐसा उन्होंने कहा। और ये बाईस तारीख आज देख सकते हो, पैंतालीस सौ रुपया भी आप देख सकते हो। तो पैंतालीस सौ रुपये वाले भी मैसेज ज्यादातर आए हैं। हो सकता है ये बहनों का जो जिनका नवंबर का रह गया था बाकी उन लोगों का सक्सेस हुआ हो और या उन लोगों का यहां पर इसमें लगा हो। तो जो पैंतालीस सौ के मैसेज हैं ज्यादातर वो सक्सेस हो चुके हैं, यानी वो पैसा उनके खातों में आ चुका है। और जो सात हजार रुपया आपको हम बता रहे हैं वो पैसा अभी अंडर प्रोसेसिंग में लगा है काफी जगह। और यहां पर देखिएगा ये सुषमा देवी बहन है, मुरादाबाद से आती हैं, इनके वहां पर भी पैंतालीस सौ रुपया आज बाईस तारीख को उनके खाते में आया है। और इनके अलावा देखिएगा यहां पर संगीता यादव बहन वाराणसी से, इनके अकाउंट में पैंतीस सौ रुपया आया है। तो हो सकता है ये मिनी वर्कर हो, क्योंकि बहनों ने यह नहीं बताया है कि वो कौन आंगनबाड़ी है, कौन मिनी है, कौन सहायिका है। तो प्लीज अब आप लोग जब शाम को मैसेज करना, अगर जानकारी भेजना इस मानदेय वगैरह के संबंध में, तो अपना यह भी बता देना आप मिनी वर्कर हो या सेविका हो या सहायिका हो, क्या हो, और साथ ही साथ जो है तब मैसेज करना। खैर, और आपको बता दें ये एक बहन है कंचन लता जो पीलीभीत से आती है और इनके वहां पर भी आप देख सकते हो पीलीभीत में भी इनके अकाउंट में पैसा आया है और ये पैसा भी आप लोगों को हम दिखा रहे हैं अंडर प्रोसेसिंग में लगा है, लेकिन ये पैसा मात्र पैंतीस सौ रुपया है। तो आप देखिएगा पैंतीस सौ रुपया भी अंडर प्रोसेसिंग में लगे हैं और इस तरह से काफी बहनों में जो मतभेद पैदा हो रहा है, किसी का सात हजार, किसी का पैंतालीस सौ, किसी का पैंतीस सौ, ऐसे करके पैसे देखने को मिल रहे हैं। अब इसमें बहुत सी बहनों को तमाम समस्याएं हो रही होंगी। अब यहां पर समस्या यह है कि कुछ लोगों का देखो पहली बार आया था, कुछ का नहीं आया था, तो हो सकता है उनका ही जो है कम ज्यादा इसी हिसाब से कुछ हो। तो जो भी है अपना अपना आप देख सकते हो और ये बता सकते हो किसका कौन कौन सी बार में कितना कितना पहले भी आ चुका है, जिससे कुछ स्थितियां जो है स्पष्ट हो जाएंगी कि जो सबका ये एक्स्ट्रा में है या कैसा है, स्थितियां कैसी है। मतलब पहले जब मैंने कहा था ना आठ पचासी सौ बयासी जो भी था उस टाइम पर वो भी आया, उसके बाद कब से जो है कितना कितना आया है। तो अब देखिए मुसरत जहां बहन मुरादाबाद से और उन्होंने अपने वहां से भेजा है, उनके अकाउंट में पैंतालीस सौ इकतीस रुपया अंडर प्रोसेसिंग में लगा हुआ है। और इनके अलावा ये तो कुछ उत्तर प्रदेश से मानदेय के संबंध में जानकारियां हो गई। अब इसके अलावा आप सब भाई बहन यूपी से जो है अपना अपना चेक कर लीजिएगा और जो जानकारी निकल के आए उसको व्हाट्सएप पर हमें भेज दीजिएगा ताकि कल के वीडियो में उसको दिखाया जाए और यह भी कंफर्म हो जाए कि कौन सी बहनों का पहले भी कितना कितना आया था और इस बार कितना आया है। तो ये चीजें भी, और आप मिनी हो या आंगनबाड़ी हो या फिर जो है सहायिका हो क्या हो, तो वो भी आप स्पष्ट कर देना। खैर अब देखिए आंगन मानदेय ऐप के जरिए बिहार में मानदेय बहनों चेक कर जो है किया जाता है। तो वहां पर जो है रानीगंज जो परियोजना पड़ती है अररिया जिले में, तो वहां से कि हमारी बहन आती है जो इनका यास्मीन आरा बहन है नाम, और इनके अकाउंट में अगर पैसे की बात करें तो जनवरी महीने का जो ये पैसा है आप यहां पे देख सकते हो वो 16 फरवरी को इनके अकाउंट में कौन से स्टेटस पर शो कर रहा है, सेंड टू हेडक्वार्टर वाले स्टेटस पर शो कर रहा है। इसके बाद में सेंड टू बैंक जाएगा और फिर पेमेंट जो है आपका प्रोसेस में होगा और फिर उसके बाद में कहीं क्लियर यानी जो रिस्पॉन्स कुछ आएगा सक्सेस वगैरह का। तो इस तरह से ये जानकारी एक निकल के आ रही है। तो फिलहाल ये कह सकते हैं कि जो है जनवरी महीने का जो पैसा है वो भी आपका 16 फरवरी को सेंड टू हेडक्वार्टर हुआ है उनके अररिया जिले में।
अब देखिएगा, एक सीमा गुप्ता बहन आती है मऊ ज़िले से, उन्होंने अपने वहाँ से एक अखबार की कटिंग भेजी है, लिखा है पहले दिन खुले हैं आंगनबाड़ी केंद्र, बच्चे जो है वहाँ पर पहुँचे हैं इस तरह से। तो बाकी देखो ये कोई बहुत बड़ी खबर नहीं है, तो इसको हम पीछे छोड़ते हैं। आंगनबाड़ी सेंटर 21 तारीख से खुल गए हैं, सरकारी आदेश सब कुछ पहले से दिखाया जा चुका है। अब कुछ बहनों ने वीडियो भेजे थे, उन वीडियो को हम लगाना भूल गए, क्योंकि आप सबको सुबह के वीडियो में मैंने बताया था कि आज मुझे काम से थोड़ा बाहर जाना है, तो आज कानपुर गए थे और जिसके चक्कर में अभी शाम को लौटे हैं, तो काफी थक गए हैं और दिन में भी टाइम बिल्कुल भी नहीं मिला। और अभी जो है आप लोगों के वीडियो हम देखेंगे और जो है शाम तक ही आप लोगों के अपलोड हो जाएँगे या फिर कल जो है वो प्रदर्शित हो जाएँगे। अब देखो एक और बहन आती है, इन्होंने भी अपने वहाँ से अखबार की कटिंग भेजी है। शिवकुमारी बहन जौनपुर से हैं, कई आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों की चह जो है यहाँ पर चहलकदमी वगैरह और कई वहाँ पर बंद भी देखने को मिले हैं। तो इनके अलावा आप देखिए रश्मि राय बहन है, कुशीनगर से आती है, यहाँ पर बहन ने कहा है देखो मतदान वाले कार्यक्रम हो या कोई भी कार्यक्रम हो, बहनों से काम तो सरकार हमारी ले रही है बराबर, लेकिन जब बात आती है उनके मेहनताना देने की तो सरकार अपने पैरों को पीछे जो है खींच लेती है। इसीलिए बहन ने लिखा हुआ सुधांशु भैया हम लोग कितना काम करते हैं भूखे पेट, ये जो यहाँ पर चैनल पर जरूर दिखाइएगा। हम लोगों के लिए बस जो है बजट नहीं है, लेकिन काम का जो लिस्ट है वो सबसे पहले हम लोगों के पास ही आता है और हम खुशी खुशी सरकार के जो है साथ जो है उसका देते हैं, लेकिन हम लोगों को जो है धोखे के सिवा कुछ भी सरकार से नहीं मिलता है। तो ये गलतियाँ हमारी हैं, क्योंकि जो है दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक के पीता है, कहावत तो सबने सुनी है, लेकिन फिर भी हम लोग जो है क्या करते हैं, गलतियाँ करते जाते हैं। और क्यों मौका देते हैं विभाग को, सरकार को, क्यों हम लोग इसका विरोध नहीं करते हैं और क्यों हम हरियाणा या दिल्ली की सरकारों की तरह धरना प्रदर्शन क्यों नहीं कर पाते या मैदान में क्यों नहीं आ पाते। तो ये भी हमारा हमारा आप सबसे भी जो है अपना खुद का अपने अंदर से सवाल होना चाहिए। और क्यों हमारे यूनियन उन हरियाणा और दिल्ली के यूनियन की तरह जो धरना प्रदर्शन उतनी मजबूती से क्यों नहीं कर पाते, क्यों हमेशा जो है वार्ता को लेकर के लालाहित रहते हैं और सच्चट से जो है चार दीवारी के अंदर वार्ता करके धरना समाप्त करके घर चले आते हैं। क्या उससे उनका जो भी मकसद रहता है आंगनबाड़ी बहनों का भला करना, क्या वो इन वार्ताओं से पूर्ण हो जाता है? आप देख रहे हैं दिल्ली में किस तरीके से Delhi state anganwadi worker union सच्चाई से आगे बढ़ रहा है और इसीलिए आप लोगों को पता है वहाँ पर सीटू की क्या जो है वहाँ पर एक जो वो कहते हैं ना कि उनकी इमेज वो कैसी है वहाँ पर, वो सब लोगों को जो है पता है। तो सीटू वाले क्या कर रहे हैं वहाँ पर वो भी लोग जान रहे हैं और हर एक राज्यों के जान रहे हैं और इसीलिए जो है आप सबको बताना चाहेंगे। बाकी आप लोग समझदार हो, खुद से कुछ चीजों को सोचिए और समझिए। आप कहां जुड़े हो इससे हमें फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन आप अपने हक के लिए अगर सही जगह पर नहीं रहोगे रहोगे तो फिर आपकी मेहनत भी वो बर्बाद ही जाएगी। अब देखिएगा यहां पर ये देखिए मध्य प्रदेश में भी आंगनबाड़ी बहनों ने धरना प्रदर्शन किया है, तो कुछ तस्वीरें मध्य प्रदेश से आ रही हैं। राधा बहन आती है मध्य प्रदेश से, उनके द्वारा कुछ यहां पर फोटो वगैरह भेजी गई हैं। और ये देखिएगा आंगनबाड़ी सहायिका बहनों की हड़ताल मध्य प्रदेश में जो हुई है अशोकनगर जिले में, तो वहां से बहनों ने देखो एक वीडियो भेजा था। वीडियो क्या है, छोटा सा 25 सेकंड का, बताओ 25 सेकंड में, और वो भी दिखाने लायक इसमें कुछ भी नहीं है, कैमरा इधर उधर भग रहा है, अब ना कोई बहनों की समस्या दिख रही ना कुछ दिख रहा है। मैं इसमें दिखाऊं तो बहनों क्या दिखाऊं चैनल पर। मैं कहता रहता हूं धरने में बहनों जब जाओ तो कम से कम कुछ अच्छा बोलो, जो आपकी मेन लीडर है उनसे बोलो और वो भेजे बना करके, तो आप अच्छे तरीके से दिखाया जाए और बताया जाए। अब इस तरह से उसमें क्या दिखाएं हम क्लिप में, आप ही बताओ। इससे अच्छा ये फोटो है जो आप लोगों को दिखा दी गई। इसके अलावा बात करते हैं, यहां पर एक बहन आती है जो उन्होंने अपना नाम तो नहीं बताया है, जिला कार्यक्रम अधिकारी जो प्रतापगढ़ के हैं, उनका एक लेटर 21 फरवरी को अभी जारी हुआ है कल, और इस लेटर में जो लिखा है आइए उसको पढ़ के आपको बताते हैं। इसमें कहा जा रहा है कि नेफेड द्वारा आपूर्ति दाल, तेल और दलिया को परियोजना गोदाम से स्वयं सहायता समूह को प्राप्त करने के निर्देश निदेशालय और शासन द्वारा दिए गए हैं। स्वयं सहायता समूह द्वारा उठान की गई समस्त सामग्री को आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को प्राप्त कराया जाना है। अनेक स्तरों से इस आशय की शिकायतें प्राप्त होती हैं कि अमुक समूह द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को जो है सामग्री नहीं प्राप्त कराई गई अथवा आंगनबाड़ी कार्यकर्ती द्वारा लाभार्थियों को सामग्री नहीं उपलब्ध कराया गया। इस तरह की शिकायतें ऑनलाइन रूप से काफी ज्यादा संख्या में प्राप्त हो रही हैं। आपको निर्देशित किया जाता है कि परियोजना गोदाम से किन स्वयं सहायता समूहों को माह अक्टूबर नवंबर के नेफेड से प्राप्त सामग्री यथा दाल, तेल और दलिया प्राप्त कराया गया है। ऐसे समस्त स्वयं सहायता समूहों की सूची माह अक्टूबर तथा नवंबर की अलग अलग अधोहस्ताक्षरी कार्यालय को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। आप द्वारा अभी तक लगभग प्रत्येक बार शत प्रतिशत उठान की जानकारी दी गई है और आप में जो है यहाँ पर किसी भी बाल विकास परियोजना प्रभारी ने यह सूचना नहीं दी है कि कुछ या अधिक समूहों द्वारा उठान नहीं किया गया है। इससे स्पष्ट होता है कि परियोजना को आपूर्ति समस्त सामग्री का उठान समूहों द्वारा किया जा रहा है, जबकि आप लोगों द्वारा अधोहस्ताक्षरी के समक्ष कई बार मौखिक तौर पर अवगत कराया गया है कि अनेक समूहों द्वारा उठान नहीं किया गया है अथवा अनेक समूहों द्वारा उठान करने के उपरांत भी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को सामग्री प्राप्त नहीं कराई गई है अथवा समूहों द्वारा स्वयं वितरण कर दिया गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ती लाभार्थियों को सामग्री का नियमानुसार वितरण नहीं किया गया है और इसीलिए विसंगतियां पूर्ण स्थिति का सूचक है, अतएव इसका सत्यापन कराया जाना आवश्यक है। साथ ही अपने अपने परियोजनाओं में संबंधित यहां पर बीएमएस वगैरह का नाम एवं मोबाइल नंबर, अधिकृत स्वयं सहायता समूह के अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, इनका नाम, मोबाइल नंबर, ये सब जो है आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्ती का नाम, मोबाइल नंबर, इस सबको जो है यहाँ पर उपलब्ध कराओ। तो ये सूचना और ये एक गंभीरता का विषय है। जिला कार्यक्रम अधिकारी प्रतापगढ़ के इस मैटर पर गंभीरता ले रहे हैं। अब देखते हैं यहाँ पर कार्रवाइयां होती हैं कि नहीं होती हैं, राशन आखिर जहां कहा रहा है इस बारे में थोड़ा सोचना चाहिए, क्योंकि कुशीनगर में आपने देखा था बाल विकास विभाग के जो सीडीपीओ महोदय हैं वही जो है पूरा डकार गए, दीमक की तरह पूरा छब्बीस लाख का राशन चाट गए। इधर बात करते हैं, आपको बता दें सुधा बहन आती है सिद्धार्थनगर से, उन्होंने अपने वहां आंगनबाड़ी केंद्र को खोला है और एक उन्होंने फोटो भेजी है। और ये कमलेश बहन आती है मेरठ से, उन्होंने भी केंद्र को खोला है और छोटा सा वीडियो भेजा है। और इनके अलावा ये बहन है अनंती जो भदोही से आती हैं, यहां पर जो मतदान को लेकर के जो स्वीप कार्यक्रम है उसके संबंध में यहां पर कार्यक्रम बनाया गया, उसकी एक फोटो आई है। और ये है उर्मिला देवी बहन कुशीनगर से आती, इनके द्वारा भी एक फोटो भेजी गई है। और ये बहन है सबनम छतरपुर मध्य प्रदेश से आती, उन्होंने भी एक फोटो भेजी है। और इनके अलावा सुरेखा देवी बहन अयोध्या से आती, उन्होंने भी जो एक फोटो भेजी है। और ये रुकमेश्वरी बहन अयोध्या से आती, उन्होंने भी एक फोटो भेजी है। इनके अलावा एक ये बहन आती है दिनेश कुमारी अवस्थी सीतापुर से, और ये बहन है अनीता गर्ग मुजफ्फरनगर से। और आज का वीडियो शाम का यहीं तक रखेंगे, लेकिन जाते जाते आपसे फिर कहेंगे कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल से भी जो आप जुड़ जाइए अगर नहीं जुड़े हो तो, अगर सब्सक्राइब पहले से किए हैं तो कोई बात नहीं है। और बाकी जो है आप लोगों को मानदेय के संबंध में जो भी सूचना हो उसको व्हाट्सएप पर जरूर भेजें ताकि सुबह के वीडियो में कुछ कंफर्म हो जाए। और ध्यान रखना, आप मिनी हो, सहायिका हो या सेविका हो, क्या हो और कितना मानदेय आया है वो सब आप जो डिटेल से थोड़ा थोड़ा यानी बताएं। डिटेल से मतलब ये नहीं कि बहुत लंबा चौड़ा लिख दें, यानी नाम और अपना नाम जो है मिनी हो या क्या हो वो डाल देना, नाम भले ही ना डालो लेकिन मिनी हो या सहायिका हो क्या हो वो डाल देना, और कितना रुपया आया और उसके पहले भी आया था अगर तो उसकी जानकारी हो तो वो भी आप बता दें ताकि कुछ चीजें स्पष्ट हो जाएं। और कहां कौन कौन जिलों की क्या क्या स्थितियां हैं वो भी चैनल पर प्रसारित हो जाएगा, जिससे हो सकता है कि आपके विभाग के वहां के जो अधिकारी है वो भी थोड़ा सोचें और कहां कहां गड़बड़ियां हो रही हैं या कहां कहां का मानदेय नहीं लगा होगा तो वो भी थोड़ा स्पष्ट हो जाएगा। और जिनको भी नहीं पता है कि मानदेय लगने का मतलब क्या होता है अंडर प्रोसेसिंग में, कि वो पैसा अंडर प्रोसेसिंग में है ना कि आपके बैंक में वो पता हो जाएगा, तो बैंक जाएंगे तो आपको पता नहीं चलेगा, बैंक में तभी पता चलेगा जब पैसा सक्सेस होता है जितना होता है। जैसे पैंतालीस सौ का कई जगह सक्सेस हो चुका है तो वो बैंक में अगर चेक करेंगे जाकर तो उन लोगों का आया हुआ दिखेगा, लेकिन अगर जिनका पैसा अभी अंडर प्रोसेसिंग में ही है तो वो पैसा आपको।